Mithun चक्रवर्ती, Jackie श्रॉफ, Sunny देओल और Sanjay दत्त की आने वाली फिल्म बाप, जिसको लेकर और कोई काफी ज्यादा एक्साइटेड है। आखिर क्या है ऐसा इस फिल्म में जिसको लेकर लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड है, लोग इस फिल्म को जल्दी से जल्द देखना चाहते हैं, आखिर क्यों? इसके तीन कारण मैं आप लोगों को बताऊंगा और वो जानने के बाद आप लोग खुद भी इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाओगे। अच्छा, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ कि आपने सबसे पहले एक्शन मूवी किस एक्टर की देखी थी? जहां तक मुझे लगता है आप लोगों ने सबसे पहले जो Mithun चक्रवर्ती, Jackie श्रॉफ, Sunny देओल या Sanjay दत्त की कोई एक्शन मूवी देखी होगी। ये बॉलीवुड के वही एक्टर है जो नाइनटीज और एटीज के जमाने से हम लोगों को एक्शन मूवीज में देखने के लिए मिल रहे हैं। आप में से कितने लोग जो मानते हैं कि Sunny देओल अपनी दमदार और बुलंद आवाज के लिए जाने जाते हैं, तो वही Mithun चक्रवर्ती जो कि एक्शन के लिए और अपनी जबरदस्त कॉमेडी टाइमिंग के लिए साथ ही वो जबरदस्त डायलॉग भी बोलते हैं। और एक तरफ है Jackie श्रॉफ जो कि अपनी जबरदस्त एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं, विलन का किरदार हो या फिर हीरो का किरदार हो, ये बखूबी उसे निभाते हैं। और एक तरफ आते हैं Sanjay दत्त जो कि किसी विलन के किरदार को अगर निभाने लग जाए तो फिर मान लो कि उस किरदार में जैसे जान डाल दी हो। देखो नाइनटीज और एटीज के जमाने में काफी सारी ऐसी मूवीज भी आई जिन मूवीज में इन चारों एक्टरों ने एक साथ काम किया, लेकिन तब से लेकर अब तक ये चारों एक्टर हम लोगों को एक साथ एक मूवी में देखने के लिए नहीं मिले। नाइनटीज और एटीज के जमाने में जो मूवी आती थी उन मूवी में अगर ये चारों एक्टर एक साथ आ जाते हैं तो वो मूवी सुपर डुपर हिट हो जाती है। तो इसी तरीके से आप लोगों को जो है एक और फिल्म देखने के लिए मिल रही है बाप। काफी लंबे समय के इंतजार के बाद लोग इन चारों एक्टर को एक साथ एक मूवी में देखेंगे बाप। एंड इस बाप फिल्म को लेकर हाल ही में एक वीडियो भी शेयर किया गया है फिल्म मेकर्स की तरफ से, जिसमें हम लोग साफ देख सकते हैं कि इस फिल्म में हम लोगों को जॉनी लीवर साहब की कॉमेडी भी देखने के लिए मिलेगी, जो कि इस फिल्म को सुपरहिट बनाने के लिए काफी है। और फिल्म में आप लोगों को Raveena टंडन भी देखने के लिए मिलेगी, मतलब फिल्म जो है ब्लॉकबस्टर साबित होने वाली है। अगर आप लोग बाप फिल्म से रिलेटेड हर अपडेट को जानना चाहते हो या फिर अगर आप लोग जो है मूवीज से रिलेटेड कोई भी अपडेट जानना चाहते हो तो आप लोग हमें TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर लो। बाकी मैं आप लोगों को बता दूं कि बाप फिल्म को जो है सोलह जून को रिलीज किया जा सकता है, क्योंकि सोलह जून को Mithun चक्रवर्ती का जन्मदिन है। सो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और अपनी पर्सनल राय भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी ऐसे और वीडियोस देखने के लिए आप हमें FACEBOOK पर, INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो, TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर सकते हो। एंड मिलती हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।